चलिए स्टॉप हो जाइएगा। क्या बन गया है सारा प्रॉब्लम है? अच्छा चले, बहुत ही अच्छा। नहीं बना है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बनवे करेगा, है ना। आया जाए पहला नंबर देखिए, कितना आसान आसान है, फिर भी आप लोग नहीं बना रहे हैं, है ना दोस्त। चलिए पहला नंबर डायरेक्ट, एक ऑनलाइन वाले भी एकदम ध्यान से समझते चलिएगा, बहुत ही शानदार क्वेश्चन का कलेक्शन आप लोगों को दे रहे हैं। और वैसे प्रॉब्लम को हम टेस्ट में लाते हैं जो बच्चा एग्जाम में क्या करता है, छोड़ता है। इस चीज को एकदम दिमाग में बैठाइए। एक दुकानदार तीन स्कीम की पेशकश करता है, कौन सा स्कीम बेहतर है। अच्छा, सबसे पहले पहला स्कीम में कितना कितना डिस्काउंट है बोलिए? पंद्रह और पच्चीस। अच्छा, पंद्रह और पच्चीस का मतलब कोई बताएंगे कितना हो गया ये? दोनों को पहले जोड़ेंगे, A plus B minus A into B बटा सौ, तो पंद्रह और पच्चीस मिलेगा तो कितना हो गया बताइए, कितना? चालीस। माइनस ए बी पंद्रह गुना पच्चीस तीन सौ पचहत्तर बटा सौ, तीन दशमलव कितना सात पांच। इसका मतलब ये क्या हो गया बोलिए, सैंतीस दशमलव छत्तीस दशमलव कितना दो पांच। मतलब पहला केस में जो डिस्काउंट मिला वह कितने का मिला, छत्तीस दशमलव दो पांच। लेकिन दूसरा सिचुएशन में जो डिस्काउंट मिला, अब बताइए क्या लिखा है, पांच खरीदें तीन क्या पाए, मुफ्त। तो टोटल कई गो वस्तु लिए हैं आठ, अब मुफ्त कितना का, आ गुना सौ, ये कितना प्रतिशत छूट दिया बताइए, साढ़े सैंतीस प्रतिशत। लेकिन तीसरा वाले में आप मार खा गए, क्या लिखा है ये बताइए, चार खरीदे और तीन क्या करें, छह क्या करें, छह मुफ्त पाए कि छह पाए, छह क्या करें पाए, तो टोटल कई गो, नीचे छह। अब बताइए चार खरीदे हैं और छह पाए हैं तो फ्री वाला कै गो, दो गो। इसका मतलब क्या हुआ, चार खरीदे छह पाए का मतलब चार खरीदे और दो क्या करें, मुफ्त पाए, इसका मतलब ये हुआ। तो टोटल छह गो पाए और इस छह गो में फ्री कै गो है, दो गो है, दो बटा छह और गुना कितना सौ, इसका मतलब कितना हो गया बोलिए, तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन। तो सबसे ज्यादा डिस्काउंट कहां पर है जरा ये बताएं आप हमें।
कौन सा सिचुएशन? दो, स्कीम नंबर दो, ऑप्शन नंबर तीन। क्या आया था आप लोगों का? यस। ध्यान रखना है ये सब। कलम थोड़ा सा स्पीड चलाना है, थोड़ा सा। ये तो नहीं बनाए होंगे आप लोग, क्या बनाए हैं ये वाला? कोई बनाए हैं तो बताइए हमें। कोई नहीं बनाए। आज याद कर लीजिएगा इस ट्रेंड को, अब ये पूछना एकदम इसका नियति है, नोट करके थ्योरी लिख लीजिएगा, एकदम ये ट्रेंड बन जाएगा। अभी लगातार तीन चार साल, दो साल तो कम से कम एकदम फिक्स रखिए, ये चीज पूछेगा ही पूछेगा। क्या है ट्रेंड सुनिएगा। यदि एंगल का योग A plus B plus C कितना डिग्री हो जाए, 90 डिग्री, या इसी को हम क्या बोलेंगे, पाई बाई टू। तो हमेशा ध्यान रखिएगा टेन ए इंटू कितना, टेन बी, ए बी फिर बी सी फिर C A, tan A tan B फिर कितना, टेन बी टेन सी, फिर कितना, टेन सी और टेन ए। ये हर हाल में किसके बराबर होता है, वन। ये प्रूफ होता है, समझ में आ रहा है ना? ये क्या होता है, प्रूफ। जैसे प्रूफ जिनको करना है कीजिएगा क्या, ए प्लस बी, सी को इधर लाइएगा, नब्बे माइनस सी, दोनों तरफ क्या ले लीजिएगा, टेन। तो इधर क्या हो गया, टेन ए प्लस बी, और इधर टेन नब्बे माइनस सी ना, कॉट सी, कॉट को क्या लिखेंगे, वन बटा टेन, कोना कोनी गुना करके सॉल्व कीजिएगा, कितना आ जाएगा, वन। तो इसको रिजल्ट के रूप में अब आप याद रखिए। अच्छा अब बताइए आपके पास एंगल कितना कितना था बताइए, सत्ताईस फिर चौंतीस फिर आए दूसरा उनतीस। देखिए तो ये जोड़ के जरा नब्बे डिग्री है ना, अरे यस या no, A plus B plus C क्या है, नब्बे। तो यहां से जो मेरा पैटर्न बनेगा वो क्या बनेगा बोलिए, टेन कितना, सत्ताईस, फिर कितना, टेन चौंतीस प्लस फिर कितना, टेन चौंतीस इंटू टेन कितना, ये सब समझाने के लिए लिख रहे हैं, फिर प्लस उनतीस और कितना, सत्ताईस, टेन उनतीस इंटू ये कितना आ जाएगा, वन। देख लीजिए ऑप्शन में कौन सा जा रहा है।
यही चीज पूछा जा रहा है। इस ट्रेंड को एकदम याद रखिएगा। इसी में आपको बताए होंगे यदि यहां नब्बे के बदला क्या हो जाए, पाए हो जाए, तब क्या होता था न है tan A plus tan B plus tan C बराबर tan A into tan B into tan C. सारा बताया हुआ है, आप लोग पढ़िए नहीं रहे अच्छा से। अब बोलिए अच्छा से क्या करेगा पढ़ के, है ना, वैकेंसी का कोई ठिकाने नहीं है, कहिया रेलवे देगा। आ सीजीएल रिजल्ट पे रिजल्ट दे रहा है, उसका आप लोग टेंशन नहीं ले रहे हैं। मतलब ग्रुप डी के पीछे आप पगलेते रहिए, आ सीजीएल ऑफिसर बनाते चल रहा है। चलिए इस प्रॉब्लम को मुजवानी बनाइएगा कि लिख के बनाइएगा? कहिएगा मास्टर साहब जैसे बनाना है बनाइए ना, ये तो देखिए कि बेहोश हो गए है ना। आइए एक बार में समझिएगा ध्यान से, सिंगल लाइनर में बनाएंगे हम इस प्रॉब्लम को, एकदम टेक्निकली बनाना है इसको। ये सब प्रॉब्लम तब बनेगा जब आपका थॉट अच्छा हो, कैलकुलेशन स्किल क्या हो, अच्छा हो। लिख लिख के बनाइएगा, समय क्या लगेगा इस सब में ज्यादा। मेरा तरीका समझिएगा। एक व्यक्ति एक बैंक से दस हजार की राशि साधारण ब्याज पर, सॉरी दस प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज पर एक लाख क्या लिया, उधार लिया, और पांच वर्ष में क्या करता है, वह ऋण का भुगतान करता है। यदि ऋण चुकाने के लिए पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे वर्ष के अंत में भुगतान की गई राशि की भुगतान की गई किस्त इतना इतना है, पांचवें वर्ष के अंत में कितना चुकाना होगा। एकदम आसान प्रॉब्लम है। सबसे पहले बताइए रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, दस परसेंट मुजवानी। दस परसेंट पर एक साल का ब्याज कितना, मतलब मिश्रधन कितना, एक सौ दस बटा सौ, मतलब कितना, ग्यारह बटा दस हो गया। यही चीज देखिएगा, ग्यारह बटा कितना, दस। अब अब देखिए लिखेंगे कुछ नहीं, खाली दिमाग यहां रखिएगा, नहीं समझ में आएगा तो फिर समझाएंगे, लेकिन ध्यान यहां रखिएगा। सबसे पहले कितना लाख उधार लिए हैं, एक लाख। एक साल के अंत में कितना चुका रहा है, दस हजार। तो एक लाख एक साल के अंत में कितना बनेगा, ग्यारह बटा दस। ध्यान से सुनिए, कितना बन गया, एक लाख दस हजार। अरे बोलिए ना, मुजवानी नहीं। एक लाख का कितना, ग्यारह बटा दस, कितना हो गया, एक लाख दस हजार।
लेकिन एक लाख दस हजार में से कितना चुका दिया? दस हजार। बचा कितना? एक लाख। हो गया, दस हजार तो चुका दिया, बचा कितना? फिर एक लाख अगला साल चलेगा किस रेट पर? ग्यारह बटा दस। दिमाग रखिए, जहां जरूरी होगा वहां करेंगे, लिखेंगे नहीं हम इसमें कुछ। ग्यारह बटा दस, फिर एक लाख का ग्यारह बटा दस कितना? एक लाख दस हजार। अरे यस या ना? एक लाख दस हजार में से कितना चुकाया, कितना बचा? अरे कैलकुलेशन कर सकते हैं ना, कितना? नब्बे हजार। नब्बे हजार जी, हाँ, कितना हो गया? नब्बे हजार। अब फिर नब्बे हजार का कितना, दिमाग में जा रहा है बात, नब्बे हजार का ग्यारह नवा निन्यानवे, निन्यानवे हजार। लेकिन उस निन्यानवे हजार में से तीस हजार दे दिया। अब थोड़ा कैलकुलेशन रखिए, निन्यानवे में तीस गया सिक्सटी नाइन, अरे हाँ या ना, सिक्सटी नाइन हो गया अभी तक, अरे बोलिए ना। फिर सिक्सटी नाइन का कितना? ग्यारह बटा दस। थोड़ा सा गुना करने में समय लग रहा होगा आपको, लिख दे रहे हैं। सिक्सटी नाइन का कितना बोलिए, आए ग्यारह बटा दस, कितना हो गया ये बोलिए? जीरो जीरो ग्यारह नवा निन्यानवे, हासिल कितना नौ, ग्यारह छह के छियासठ और नौ छह पंद्रह, क्या देखे तो सही है, पचहत्तर हजार नौ सौ। लेकिन पचहत्तर हजार नौ सौ में से कितना? चालीस हजार। अब पचहत्तर हजार में चालीस हजार नहीं घटाइएगा, चालीस हजार घटा कितना बोलिए? पैंतीस हजार। लेकिन पैंतीस हजार नौ सौ पर कितना? ग्यारह बटा दस हो गया, ये कट गया। जीरो ग्यारह नवा निन्यानवे, ग्यारह पचे पचपन और नौ चौसठ, चार हासिल कितना छह, ग्यारह तिया तैतीस और छह कितना, अतः उनचालीस चार नौ जीरो। अब बताइए बुझाया कि नहीं बुझाया? अब बुझा गया ना? हाँ, ऑनलाइन वाले भी एकदम कमेंट करना है, ये सब प्रॉब्लम ऐसे ही बन, लिख के बनाइएगा ना तो कहां जाएगा, ढड्ढा जाएगा। फिर से सुनिएगा एक बार। सबसे पहले आप कितना का ऋण लिए? एक लाख। रेट कितना है? दस। तो एक लाख का मिश्रधन बनेगा, यस या नो? दस प्रतिशत के दर से कितना हो गया एक साल का? ग्यारह बटा दस। एक लाख का ग्यारह बटा दस, एक लाख दस हजार। लेकिन एक लाख दस हजार में कितना दे दिए? दस हजार। तो अब कितना ब्याज, कितना पर मूलधन चलेगा? एक लाख पर। फिर अगला साल भी रेट तो यही है, एक लाख का फिर ग्यारह बटा दस, एक लाख दस हजार, लेकिन उसमें से कितना दिए? बीस हजार। कितना आ गया?
आए नब्बे हजार, नब्बे हजार का ग्यारह बटा दस, निन्यानवे हजार में कितना दिए? तीस हजार, कितना आ गया? Sixty nine thousand, sixty nine thousand का कितना? ग्यारह बटा दस, कितना हो गया? Seventy five thousand nine hundred में से कितना दे दिए? चालीस हजार, कितना? पैंतीस हजार नौ सौ। अब पांचवा साल इसका न बनेगा, हमें कितना चुकाना होगा ये? अब बताइए, सबको समझ में आ गया? नहीं हो समझ में आया तो अब बोल देना है समझ में आ गया है, है ना? यही बोलते बोलते बाबा बागेश्वर धाम पहुंच जाना है। बड़ी लेकिन अभी ट्रेंडिंग में है दोस्त। आ? तू लोग भेंट भाट करके आया कि नहीं? हम तो हिम्मत जुटाए थे लेकिन हिम्मतें काम नहीं किया दोस्त। लेकिन एक बार सोचे तो है, लेकिन हो ही नहीं पा रहा, इतना भीड़। आए? अरे गाड़ियों घोड़ा अंदर घुसने देता तब ना, कुछ नहीं, पैदले चलिए कम से कम चार पांच किलोमीटर आप। खाली भाड़ा गए थे। चलिए, कुछ तो बात है जरूर बाबू, है ना? आ? आ? अब जिसका प्रचार हो उससे हमको कोई लेना देना नहीं है, अपना आस्था है, हमको उससे मतलब है, है ना? लेकिन मानना पड़ेगा, है ना, एक तो बंदा गजब का स्मार्ट दिखता है। अरे गलत बोल रहे हैं, हैं? आप पक्का खिलाड़ी है वो, है ना? ऐसे आए भाई, सरकार उसके सामने नतमस्तक है। ये ईडिया मीडिया क्या चीज है? उतना भीड़ दुनिया का कोई सरकार बुला ले तो जरा सा कितनों पैसा देके, आ यहां फ्री में गाड़ी पे गाड़ी पहुंच रहा है। ये तो है कि फायदा तो कोई ना कोई पार्टी जरूर उठा रहा है, है ना? चलिए, यदि अंजू बीट से तीस प्रतिशत अधिक दक्ष है, अंजू किससे? बीट से तीस प्रतिशत अधिक, सौ तो ये कितना, इसका मतलब किस रेशियो में? तेरह अनुपात कितना एफिशिएंसी कर रहा है। वे एक साथ काम करते हुए उस वर्क को पूरा करने में कितना समय लेंगे यदि अंजू अकेले, तो बन गया होगा। अंजू का क्षमता कितना है? तेरह, तो तेईस दिन में इतना काम, लेकिन इसी काम को करवाना किससे है? दोनों से। तेरह दस कितना? तेईस, तो आंसर कितना हो गया? तेरह दिन। नहीं समझ में आएगा फट से बोल दीजिएगा, ऑनलाइन वाले नहीं समझ में आएगा वीडियो एक बार फिर पीछे करके देखिएगा।
ये देखिए क्या कह रहा है यहां। सबसे पहले ऐसे प्रॉब्लम में ध्यान आपको क्या देना है, दोनों के खुलने का समय क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। प्रॉब्लम में कह रहा था कि 11 बजे वैष्णव स्थान ए से स्थान बी के लिए प्रस्थान करता है। कितने बजे चला है? 11 बजे। ए से कहां के लिए? बी के लिए। कितने बजे चला है बोलिए? 11 बजे। कितने बजे चला है? 11 बजे इस डायरेक्शन में। और वैष्णव का चाल कितना है बताइए? 44 किलोमीटर। किस चाल से ये चला है ये भी जरा आप देख लें, 44 के चाल से। जबकि सुमन कितने बजे चला है सुमन बताइए? 2 बजे इस डायरेक्शन में चला है। और किस चाल से? 52 के चाल से। और इसके बीच का दूरी कितना है? 516 किलोमीटर। तो बोला कब मिलेगा? जब भी ऐसा बोले ना तो सबसे पहला काम क्या करना है, उसके खुलने का समय को क्या करना है, बराबर। ये खुल रहा है कितने बजे? 11 बजे। और ये कितने बजे? 2 बजे। समय बराबर नहीं है। बराबर लाने के लिए 11 से कितना घंटा? 3 घंटा चला। तो 3 घंटा किस चाल से? 44 के चाल से। तो कितना दूरी चल चुका बताइए? 132। अब यहां पर कितना बज गया है? 2 बजा है। और किस चाल से? 44। अब देखिए तो जो फासला 516 था उसमें कितना तय हो चुका है? 132। तो बचा कितना? 4 8, फिर कितना? 300 कितना? 84। अब बताइए दोनों के खुलने का समय सेम है, लेकिन अब फासला कितने का हो गया? तीन सौ चौरासी। तो समय बराबर क्या होता है? दूरी बटा चाल। दूरी कितना है? तीन सौ चौरासी। अच्छा चाल दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जुट जाएगा ना, चार दो छह पांच चार नौ छियानवे, कई बार में कटाइए चार। इसका मतलब कितने घंटा बाद मिलेगा? चार घंटा। लेकिन चार घंटा जो लगेगा कितने बजे से लगेगा? दो बजे से। इसका मतलब कितने बजे वो मिलेगा? छह बजे मिलेगा। बता दीजिए ये नंबर। अगला, इसको कोई बनाए थे? बहुत ही शानदार तरीका है।
आ गया है कॉस थीटा, वेरी गुड। सबसे पहले एक ट्रिपलेट आप यहां याद रखिएगा, ये सब स्टैंडर्ड ट्रिपलेट होता है। पी स्क्वायर माइनस फिर कितना टू पी और पी स्क्वायर प्लस वन। ये एक पाइथागोरियन ट्रिपलेट होता है, जैसे तीन चार पांच होता है ना, उसी तरीके से। इसको बनाने के ढेरों सारे तरीके हैं। यदि आपको, चलिए यहां पे लिखा हुआ है क्या बताइए, कॉसेक थीटा प्लस कितना कॉट थीटा बराबर कितना है, पी है। तो जैसे यह p है तो माइनस में क्या हो जाएगा जरा ये बता दीजिए आप, माइनस कॉट थीटा उलट जाता है ना वैल्यू, वन बटा कितना p। ये प्लस है तो ये क्या हो जाएगा माइनस, और यदि यहां माइनस रहता तो यहां क्या हो जाता प्लस। दोनों को जोड़ेंगे, ये कट गया तो यहां क्या हो गया बताइए, टू ऑफ कॉसेक थीटा बराबर कितना p plus one by P, कितना हो गया यहां बताइए, पी स्क्वायर प्लस वन बटा कितना पी। इसका मतलब क्या हो गया ये कॉसेक थीटा बराबर पी स्क्वायर प्लस वन बटा कितना टू पी। अब बताइए कॉसेक ये किसका काम कर गया कर्ण, और ये किसका काम कर गया प्यारे बच्चे लंब का। तो अब बचा कितना पी स्क्वायर माइनस वन, ये किसका काम करेगा आपका आधार का काम करेगा। तो आपसे जो पूछ रहा है ये पी स्क्वायर माइनस वन, क्या पूछा जा रहा है बताइए, आधार और नीचे क्या है कर्ण। तो आधार बटा कर्ण किसमें होता है, कॉस थीटा ही तो आधार बटा क्या होता है कर्ण, मतलब आधार बटा कर्ण का मतलब आपको चाहिए किसका मान कॉस थीटा। अब समझ में आ गया ना कैसे बनता है ये सब, जल्दी जल्दी लिखिएगा। अगला प्रॉब्लम बहुत हैवी हैवी है। सातवां नंबर कोई बनाए हैं, हीट एंड ट्रायल सबसे बेस्ट, उड़ा दें इसको दोस्त, जल्दी जल्दी बताइए। एक नौका आठ घंटे में धारा के विपरीत दिशा में पच्चीस किलोमीटर, अच्छा पच्चीस किलोमीटर किस डायरेक्शन में चलती है विपरीत, विपरीत का मतलब एक्स माइनस, और फिर धारा के दिशा में कितना चलती है उनचालीस, कितना हो गया एक्स प्लस वाई, ये दोनों मिलाकर कितना घंटा लग रहा है आठ। फिर कह रहा है ग्यारह घंटे में पैंतीस किलोमीटर विपरीत एक्स माइनस वाई, और फिर कितना है बावन किलोमीटर धारा के साथ। अब कितना घंटा लग रहा है अब यहां पर यदि इसको सॉल्व करेंगे तो इक्वेशन बनेगा। मेरा तरीका सुनिए, कुछ कॉमन खोजिए, उनचालीस बत्तीस दोनों में तेरह कॉमन है, हीट एंड ट्रायल मारिए तेरह, यहां कितना कॉमन पांच। कहीं ये जरूरी नहीं कि यही होगा, लेकिन ये होगा तो कंडीशन मेरा क्या होगा, फुलफिल। देखिए तो तीन अब पचे पच्चीस, पांच तीन आठ, तेरह चौके बावन चार, और यहां पांच सत्ते पैंतीस, सात चार ग्यारह, फुलफिल है। X प्लस वाई कितना मिला तेरह, x माइनस वाई कितना मिला पांच। हमें धारा का चाल निकालना है, तो धारा कैसे निकलता है चीजों को सुनिए। धारा निकालना होता है दोनों को घटाकर कितना से भागा, दो से, अतः आठ बटा दो कितना आ गया चार। यही नाव का चाल पूछता तो दोनों को जोड़कर कितना से भागा, दो से। अगला यहां हीट एंड ट्रायल खेलिए, क्या खिलाया, m बराबर कितना पकड़ लीजिए तीन, तीन तीन माइनस दो एक, तीन एक कितना चार, m बराबर कितना पर मेरा कंडीशन फुलफिल है तीन, तीन माइनस दो कितना एक का स्क्वायर, तीन माइनस दो एक का स्क्वायर, आंसर कितना दो। बात समझ में आ रहा है ना? यदि हीट एंड ट्रायल नहीं सोच पा रहे हैं तो उसके लिए दूसरा तरीका उड़ा दें इसको। यहां पर m माइनस टू है, इधरो m माइनस टू, पहले से m था माइनस टू लाए, तो इधरो क्या करना होगा, चार माइनस दो कितना दो, तो दो होने के लिए इस पूरे को क्या होना होगा एक, और इसको क्या एक, तब तो एक प्लस एक कितना दो, इसका मतलब एक का स्क्वायर फिर नीचे भी एक का स्क्वायर, आंसर कितना दो। जैसे सोचना है सोचिए आप, और नहीं सोचाता है तो वो भी बोलिए। इसको कोई बनाए थे? ये सब डेटा पता होना चाहिए। दस प्रतिशत के दर से पहला साल का सीआई कितना दस, अगला साल दस के दर से ग्यारह बटा दस कितना, अरे दस के दर से का मतलब दस से ना बढ़ेगा, अगला साल ग्यारह तो है, फिर कितना से बढ़ेगा दस से, एक सौ दस बटा सौ, ग्यारह बटा दस, एक सौ इक्कीस। फिर अगला साल, अच्छा हमें चौथा साल से कोई लेना देना नहीं है, कितना बोला है दूसरे और तीसरे वर्ष के अंत में, देखिए तो दूसरा साल कितना है और तीसरा साल ये है, कितना है अंतर बताइए, एक दशमलव एक। सौ का मान कितना दिया हुआ है दोस्तों, चार हजार या चालीस हजार, तो कितना एक दशमलव एक, ग्यारह चौके चौवालीस रुपया होगा अंतर। अगला कलम स्पीड में चलाना है।
ऐसे प्रॉब्लम को हमेशा हम कैसे चलेंगे? बाय ऑप्शन। मेरा तरीका सुनिएगा खाली, इतना में क्या जोड़ें कि तीन चार पांच सात से क्या हो विभाजित। पहले चौरासी जोड़ने दीजिए, चौरासी यदि जोड़ेंगे तो इकाई अंक क्या होगा? चार। क्या कभी पांच से कटेगा? अब आइए चार सौ बीस, यदि हम इसमें चार सौ बीस जोड़ें तो सात से भी कटना चाहिए। अच्छा चार सौ बीस तो सात से कट रहा है, तो इसको भी क्या होना चाहिए? सात से कटना चाहिए। सात पचे सच्छा के बयालीस चालीस कटेगा सात से? नहीं। ये देखिए एक सौ अस्सी। अब देखिए कैसे यहां, यहां पर यदि सात से भागा देंगे तो शेष कितना आ रहा है बताइए? सात पचे पैंतीस, सच्छा के बयालीस, सात पांच आ रहा है शेष। अरे हाँ या ना? तो अब यदि एक सौ अस्सी जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी पांच कितना? पचासी। क्या सात से कट रहा है? नहीं। ये देखिए तो कट रहा है ना दो सौ पैंतालीस सात से। अरे वहां पांच शेष है तो दो सौ चालीस पांच कितना? सत्या इक्कीस, सात पचे पैंतीस, कट गया ना। इसका मतलब क्या जोड़ना होगा? दो सौ चालीस। और जिनको बाय प्रोसेस बनाना है पहले इसका क्या निकालें आप? एलसीएम, फिर भागा देके निकालिए जो टाइम टेकन होगा आपके लिए। अगला ये बताइए, माध्यिका क्या होता है? सेंट्रल वैल्यू होता है। अब यहां टोटल कई गो डेटा है ये चीज चेक कीजिए तो दस गो, दस गो में सेंटर में चार गो इधर चार गो इधर, तो यही ना दो गो सेंटर में आएगा दोस्त, यस या नो? तो माध्यिका क्या हो जाएगा बोलिए? दोनों को जोड़कर कितना है, कितना से भागा? दो से। ये किसके बराबर आ गया? सतहत्तर। चार दो छ एक्स प्लस कितना? सात दूनी चौदह एक पंद्रह, तो x बराबर कितना आ गया यहां से? पच्चीस। x का मान क्या हो गया? पच्चीस। ये सब बना है कि नहीं? अगला बारह नंबर, ये भी बनना चाहिए, बहुत तरीका है इसको बनाने का, लेकिन मेरा लॉजिक सीखिएगा, कहता क्या है। किसी कक्षा में सभी, क्या दोस्त आए? अरे भाई ये चार इधर गईल, डेढ़ सौ, छह से भागा दिए डेढ़ सौ में, पच्चीस छक्के डेढ़ सौ, नहीं समझ में आया?
आए सूत्र तुत्र कुछ नहीं होता है माध्यिका का। माध्यिका का कंसेप्ट कहता है central value is known as माध्यिका, बीच वाला मान। औसत कहां, औसत सेंट्रल वैल्यू होता है, गलत कंसेप्ट निकालिए। जब माध्यिका के केस में औसत पूछा जाता है तब सेंट्रल वैल्यू औसत होता है। समझ में आ रहा है ना? औसत सेंट्रल वैल्यू कहना गलत है। सेंट्रल वैल्यू औसत तब कहलाएगा जब डेटा क्या हो, सेम से बढ़ता हो, सेम डिफरेंस हो, तब। वही चीज तो माध्यिका होता है। आगे की ओर बढ़ते हैं। अरे माध्यिका वही चीज नहीं होता है, सॉरी, माध्यिका में डिफरेंस सेम होना न होना कोई बात नहीं है। किसी कक्षा में सभी छात्रों का औसत भार कितना है? पचपन ग्राम, पचपन केजी है। लड़कों और लड़कियों के औसत भार का अनुपात देखिएगा। अब ये सब आप लोग पढ़वे नहीं किए हैं तो फिर कैसे बनाइएगा। और ये है औसत भार। अच्छा, चालीस प्रतिशत छात्र क्या है? लड़के, तो लड़की कितना, किस रेशियो में? दो अनुपात तीन। अब मेरा तरीका सुनिएगा, ये तो संख्या है, औसत कितना है बताइए तो लड़का और लड़की का? पांच और चार। अब मेरा तरीका सुनिए, बहुत तरीका है बनाने का, जो सबसे बेस्ट है वो दे रहे हैं। लड़का का औसत पांच, लड़की का, लड़का का भी चार ही रहता पांच के जगह, तो औसत हर हाल में क्या होता? चार, थ्रो आउट चार हो जाता। लेकिन लड़का का औसत कितना ज्यादा है? एक ज्यादा है। लेकिन एक ज्यादा है, ऐसा ऐसा कई गो लड़का है? दो गो लड़का है, तो टोटल ज्यादा कितना होगा? दो ज्यादा होगा। लेकिन टोटल कितना संख्या है? पांच में बटेगा ये, अतः दो बटा पांच। इसका मतलब यहां कितना हो गया? चार दशमलव चार। मतलब हमारे डेटा के अनुसार औसत कितना मिला? चार दशमलव चार। लेकिन वास्तविक रूप में औसत पूरा का कितना है? पचपन। किसका मान पचपन? चार दशमलव चार का मान कितना? अब किसका, लड़का का औसत बोले तो कितना का मान? पांच, और लड़की का औसत बोलता तो कितना का मान? चार। अब कैलकुलेट कर दीजिए कितना आ रहा है, बोलिए। एक उड़ गया, एक जीरो, ग्यारह से पांच, ग्यारह से बासठ दशमलव कितना आया है? भागा देके देखिए ना, यही ना आ रहा है।
ऐसे बनाया जाता है ये सब। अगला सब प्रॉब्लम अभी थोड़ा कैलकुलेटिव होगा। त्रिभुज एबीसी में डी और ई ऐसे बिंदु हैं, एबी और एसी इस प्रकार है कि डीई पैरेलल किसके है, बीसी के है। सबसे पहले आपको यहां फिगर बनाना ही पड़ेगा। उड़ा सकते हैं हम इसको, बोलिए उड़ा दें दोस्त। देखिएगा एक ट्रायंगल दिया हुआ है, ट्रायंगल है ए बी सी, ये पैरेलल है कौन किसके, डी ई। अब रख दीजिए जैसे जैसे है। ए डी एक्स प्लस कितना है, तीन। फिर बोलिए डी बी कितना है, टू एक्स माइनस तीन। फिर बोलिए ए ई कितना है, एक्स प्लस वन। फिर बोलिए ये कितना है, टू एक्स माइनस टू। अब जब ये दोनों पैरेलल हो तो भुजा का अनुपात आपस में क्या होता है, बराबर। यहां से क्या हो गया बोलिए, एक्स प्लस थ्री अब बटा फिर कितना हो गया, टू एक्स माइनस थ्री बराबर, यहां से कितना हो जाएगा बोलिए, एक्स प्लस वन बटा टू एक्स माइनस टू। अब यहां देखिए इंटीग्रल वैल्यू रहता तो बाय ऑप्शन चलना क्या रहता, ज्यादा बेहतर रहता, क्योंकि आंसर जो है बटा में है। हम बाय ऑप्शनों चलेंगे तो हमारा कैलकुलेशन क्या होगा, बढ़ेगा। और यहां ज्यादा बेहतर है कोणीय कोणी गुना कर दीजिए। बोर्ड पे देखिए टू एक्स गुना एक्स कितना, two x square plus two x into तीन कितना, छह एक्स, और छह एक्स में माइनस टू एक्स कितना, चार एक्स, और माइनस छ। गुना अब अच्छा से करना होगा। अब यदि आपका यही गुना चौपट है, यदि आपको हकीकत है कि ये समझ में नहीं आ रहा है कैसे गुना हो रहा है, बहुत मेहनत करने की जरूरत है। बात समझ में आ रहा है ना? बहुत, थोड़ा बहुत नहीं, बहुत। अब बताइए कितना हो गया यहां, टू एक्स स्क्वायर, फिर यहां देखिएगा टू एक्स प्लस वन कितना, टू एक्स, अब माइनस तीन एक्स है ना, तो कितना होगा, माइनस एक्स, अब फिर कितना, ये कट गया यहां से, ये एक्स इधर आ गया कितना, अब माइनस छह इधर गया, प्लस छह कितना, तीन, अरे माइनस इधर जाएगा, छह माइनस तीन तीन, तो एक्स बराबर कितना, 90% बच्चा का कैलकुलेशन, 90 क्या 99% बच्चा का कैलकुलेशन रद्दी के भाव में है, कहां से रिजल्ट होगा।
अगला बनाइए ये, हैदराबाद में एक माइक्रोवेव ओवन एम रुपया में बेचा जाता है, मतलब खरीदने वाला कितने में खरीद रहा है हैदराबाद में? एम रुपया में खरीदने वाला खरीद रहा है, ठीक है। इलाही हैदराबाद से मद्रास गया और 25% कम में खरीदा। बोर्ड पे जरा देखें, हैदराबाद में यदि खरीदता तो कितने में खरीदता? एम। लेकिन हैदराबाद से कहां गया? मद्रास, तो 25% कम का मतलब कितना? तीन बटा चार एम में खरीदा। अरे यस या नो? लेकिन मद्रास से हैदराबाद लाने पर कितना खर्च किया? एक हजार। तो एक हजार तो है उसका कॉस्टिंग ना हो गया। अरे बोलिए ना। इसका मतलब मद्रास में जो वो सामान खरीदा उसको टोटल इतना पड़ गया सामान का कॉस्टिंग, लेकिन वह इसे कितना में बेचा? एम, इतना में बेच दिया, लेकिन कितना लाभ कमाया? दस। दस प्रतिशत लाभ का मतलब कितना? एक सौ दस बटा सौ, ग्यारह बटा, तो दोनों तो बराबर हो गया क्योंकि इतना में ही बेच रहा है एम रुपया में, हो गया। कैलकुलेट कर लीजिए। अच्छा अब यहां देखिएगा फिर कैलकुलेशन, ये पूरा इसी में गुना कर दीजिए, कितना हो गया बताइए आप हमें जरा सा। तैंतीस बटा चालीस क्या एम प्लस गुना करेंगे ग्यारह सौ हो गया, और यहां कितना है एम। अब ये इधर आएगा माइनस हो जाएगा, चालीस में तैंतीस गया कितना? सात बटा चालीस एम बराबर कितना? ग्यारह सौ। तो एम बराबर ग्यारह चौके चौवालीस हजार बटा, ऑप्शनों से चलिए देखिए मैं सब में आ रहा है ना, बताइए। सच्छा के बयालीस दो आया, सात दूनी चौदह छ आया, सात अठे, है कोई ऐसा? बस। अगला पंद्रह नंबर कोई बनाए हैं? भाई साहब त्रिभुज यदि समरूप है तो भुजा का अनुपात क्या होगा? बराबर। बोर्ड पे देखिए कौन कौन त्रिभुज है, ए बी सी, ए है, बी है और सी है। और दूसरा में क्या लिखावट क्या है, डी ई एफ नहीं है, ई डी एफ। चलिए ए बी छह, ये कितना है सोलह, ये कितना है बी सी। अच्छा समरूप का मतलब रेशियो सेम, बोर्ड पे देखिए लिखना नहीं, आठ दूनी तो छह दूनी हो गया, इसका मतलब ये क्या होना चाहिए बारह, सीधा हुआ। बात समझ में आ रहा है ना। अगला सोलह के बाद सोलह नंबर देखिएगा, यहां पे कह रहा है चौदह मीटर के आधार व्यास और नौ मीटर की तिर्यक ऊंचाई वाले किसी शंक्वाकार टेंट को बनाने के लिए। अच्छा जब भी बोले ना शंक्वाकार टेंट बनाने में जो कपड़ा होता है वो उसका वक्र पृष्ठ होता है पाई आर एल। पाई का मान कितना बाईस बटा सात, आर का मान कितना है सात, रेडियस चौदह है और एल कितना है नौ। तो इतना ही कपड़ा लगा होगा, लेकिन ये जो कपड़ा लाए एक दूसरे जगह से लाए, उस कपड़े की चौड़ाई कितना है दो, लंबाई कुछ रहा होगा, लेकिन दोनों का क्षेत्रफल क्या होगा बराबर। तो कपड़ा का क्षेत्रफल इधर कितना, लंबाई गुना चौड़ाई दो, सात से सात कटा, दो से ग्यारह नवा, मतलब जो कपड़ा का लंबाई हो गया वो कितना हो गया निन्यानवे। जब भी इसी को तंबू बोलता है, तंबू बोला है कि नहीं देखे तो, टेंट बोले या तंबू बोले, बात क्या है बराबर है। क्या होता है उसका क्षेत्रफल पाई आर एल, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। सत्रह, डायरेक्ट वैल्यू पुट कर दें, बेहोश हो जाइएगा, है ना। थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके पुट करेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा आपके लिए। सबसे पहले इसका एलसीएम ये भी क्या हो गया देखिए तो, a plus B into A minus B हो गया। नीचे एलसीएम क्या दे दिया ये, a plus B into A minus B, और ऊपर में ए क्यूब माइनस और माइनस कितना थ्री ए बी, यहां ए प्लस बी था तो क्या गुना हो गया इसमें ए माइनस बी। ये फॉर्मूला क्या बना दिया ए माइनस बी का, ए गो यहां से कट गया, यहां कै गो बचा, इसका मतलब ए माइनस बी का अब बटा कितना, अब बताइए ए माइनस बी 26 में 22 गया कितना चार का स्क्वायर, और यहां फिर कितना 26 प्लस 22 कितना हो गया 48। तो आंसर अरे ए के जगह 26 रख दिए, बी के जगह 22 रखे हैं। इतना अनजान नहीं बनना है कि कैसे कैसे 16 लिख दे रहे हैं, टेस्ट मार रहे हैं आप। दिक्कत है तो फिर फाउंडेशन में आइए। अगला बनाइए, आ गया है, ये तो बच्चा वाला हो गया एगो। एक वृत्त है, त्रिज्या 5 है, इस वृत्त में जीवा ए बी की लंबाई 6 है। ये देखिएगा सेंटर है, त्रिज्या कितना है 5, और ये जीवा कितना है 6। आपको पता है केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को क्या करेगा, ये कितना, ये भी, ये 3, ये 5, तो ये तो दूरी कितना हो गया 4। अगला 19वां कोई बनाए हैं, है ये फॉर्मूला होता है। अब यदि नहीं पता चल रहा है ना, अपने मन से कोई एंगल भी लेके आप बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा एंगल लीजिएगा तो कैलकुलेशन क्या होगा, बढ़ जाएगा। जैसे मान लिए हम ए बराबर ले लेते हैं 60 डिग्री, अब बी बराबर क्या ले लेते हैं 30 डिग्री। ए बराबर, हाँ अब 120 का मान नहीं पता है तो फिर भगवान कहियो माफ नहीं करेगा। ए बराबर कितना ले लिए हम बोलिए, अच्छा 45 पे लेने पे काम आसान हो रहा है कि नहीं, 45 और 15 30, अब 45 15 कितना 60। अच्छा एक चीज बताइए, अब 45 और 15 जोड़ के बताइए, सबसे बेहतर है ए बराबर कितना रख लीजिए 45 और बी बराबर 15, ए कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। अच्छा ये देखिए तो 45 जैसे रखे, 45 दूनी 90, कितना कॉस 90 कितना 0, ये पूरा कहानी क्या हो गया स्वाहा। अच्छा यहां 45 रखे, 45 माइनस 15 कितना 30, साइन 30 का मान एक बटा दो स्क्वायर करेंगे एक बटा चार प्लस 45 15 नब्बे, सॉरी 45 15 कितना 60, साइन 60 का मान root three by two square किए तीन बटा, बोलिए तीन बटा चार, आंसर कितना। अब वही आंसर सही होगा जिसमें क्या मिले एक। अब एक चीज जरा गौर से आप देखें तो two A minus two B angle तो सेम होगा, हम क्या निकालते हैं पहले टू ए माइनस बी, यही चीज ना हो गया। कितना दे दिया ये 60 डिग्री, अरे 45 माइनस 15 कितना 30 दूनी 60। अब हम निकालते हैं कितना टू ए प्लस बी, ए प्लस बी पैंतालीस पंद्रह कितना बोलिए, साठ, साठ दूनी एक सौ। अरे नहीं समझ में आ रहा है बात? अरे टू कॉमन ले लेंगे तो ए प्लस बी ना मिलेगा। अब बताइए यहां पर साठ, साइन साठ का किसी में नहीं आ रहा है, कहां माइनस होगा? अच्छा ये चिन्ह माइनस है तो बदमसवा बोलना चाहिए था ना पहले, यहां माइनस ना होगा तो कितना आ गया ये बोलिए, माइनस एक बटा दो। ये तो और आसान हो गया। देखिएगा कैसे, इसका मतलब वही आंसर सही होगा जिसमें एंगल माइनस आ जाएगा। देखिएगा थोड़ा ध्यान से, साइन साठ दूनी ये कितना आया है साठ, साइन साठ कहियो माइनस देगा, ये कितना एक सौ बीस कहियो माइनस देगा, ये कॉस वाला कितना साठ कहियो माइनस देगा, कौन सा माइनस देगा, ये देगा। आप करके देखिए एक सौ बीस, एक सौ बीस सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस क्या माइनस, एक सौ बीस का मतलब साठ माइनस एक बटा दो हो गया। ये ज्यादा बेहतर था। आप अपने मन से कोई भी एंगल लेके क्या कर सकते हैं, ये सब बना सकते हैं, लेकिन आपको एंगल साइन साठ साइन तीस मान पता होना चाहिए। बहुत बच्चा को माने पता नहीं रहता है, बच्चा तो बच्चा है आज के समय में। ये बनाइएगा, एक घड़ी की मिनट की सुई 20 सेंटीमीटर लंबी है, 8 एम से 8:45 के बीच क्षेत्रफल कितना बनाएगा? सबसे पहले समझाने के लिए हम लिख दिए, ये कितना लंबा है बताइए, 20। अच्छा 8 बजे से 8:45 कितना मिनट, तो 45 मिनट में कितना कोण बनेगा ये तो निकाल लिए 270। अरे 60 मिनट में 360 डिग्री, एक मिनट में कितना 6, तो 45 मिनट में 270। मतलब 8 बजे से आठ बज के पैंतालीस मिनट के बीच ये एंगल हर हाल में क्या हो जाएगा 270। तो ये क्षेत्रफल चाहिए, थीटा बटा कितना 300 पाई आर स्क्वायर, पाई का मान आर स्क्वायर 20 का स्क्वायर 20 गुना, सॉल्व करके बताइए क्या आएगा, ऑप्शन नंबर ए।
चलिए लिखते चलिए फटाफट। <clears throat> आगे बढ़ जाएं हम। चलिए हो गया ना यहां तक? क्या सबको समझ में आ गया है ना दोस्त? देखिए जब तक टेस्ट रूम पे जाके अपने से फिर से एक बार नहीं बनाइएगा फायदा नहीं हो पाएगा। और टेस्ट में हम हमेशा एकदम अपडेटेड क्वेश्चन और वैसे क्वेश्चन जो आपको लगे कि कहीं ना कहीं छूट जाता है, समझ में आ रहा है ना, इसलिए टेस्ट हर हाल में मारते रहना है। तो चलिए आज के लिए यहीं तक, मिलते हैं अगले क्लास में।